तुषार गुड मॉर्निंग भाई। Satyam Chaudhary good morning. Tushar good morning. Satyam Chaudhary good morning. जितने बच्चे लाइव कनेक्ट हो बेटा मैसेज ज़रूर करें एक बार। जितने भी बच्चे लाइव कनेक्ट हो मैसेज ज़रूर करें। अंश गुप्ता गुड मॉर्निंग भाई। तनु सिंह गुड मॉर्निंग बेटा। जितने बच्चे लाइव कनेक्ट हुए हैं बेटा एक बार मैसेज ज़रूर करें। Devansh Sehgal good morning. Sumit Kumar good morning. Aryan Sherawat good morning. Riya good morning बेटा। कौनिक दयाल जय हिंद भाई, जय हिंद, जय Hind, God bless you. Vaibhav Chaudhary good morning भाई। जितने बच्चे आज ये लाइव कनेक्ट हुए हैं बेटा, मैं बीच बीच में क्वेश्चन पूछूँगा तो क्लास में बने रहना है सभी बच्चों को, ठीक है। जैसे आज ये वैभव जी पहली बार क्लास अटेंड कर रहे हैं, ठीक। प्राची मलिक गुड मॉर्निंग बेटा, गुड मॉर्निंग। जो बच्चे बीच में भी आए बेटा वो मैसेज ज़रूर करें और अपनी अटेंडेंस ज़रूर मार्क करवाएँ बेटा क्लास में। याद रखना यही सब चीज़ें आपको बेनिफिट देंगी लास्ट में। केतन शर्मा गुड मॉर्निंग भाई। जितने बच्चे भी क्लास में आते हैं चाहे वो लेट आते हैं बेटा अपनी अटेंडेंस ज़रूर मार्क करवाएँ क्लास में, ठीक। और बाकी का चैप्टर नंबर सेवन के बेटा आपको नोट्स बनाने हैं। प्रशांत सिरोही, सभी बच्चों को उसके प्रॉपर नोट्स बनाने हैं और कल तक मुझे वो भेज देने हैं बेटा आप सभी को नोट्स, ठीक है। आप उसका पीडीएफ बनाएँगे और पीडीएफ फॉर्म में आप मुझे वो भेज देंगे बेटा। ये रिकॉर्ड होगा आपके लास्ट में बोर्ड प्रैक्टिकल के लिए बेटा। इसके बेसिस पे ही आपको देखा जाएगा कि आपकी क्लास में अटेंडेंस कितनी है। सिर्फ मैं दो चीज़ें चेक करूंगा, एक आपकी क्लास की अटेंडेंस और दूसरा बेटा जो मैं क्लास में वर्क करवा रहा हूँ ये आपका पूरा है या नहीं है बेटा। इसके बेसिस पे ही आपके बोर्ड के प्रैक्टिकल होंगे। सौरभ यादव गुड मॉर्निंग भाई, गुड मॉर्निंग। असाइनमेंट हाँ, तो ये आपको पूरा करना है बेटा, ये चीज़ें आपके लिए ज़रूरी हैं। एक तो आप क्लास रेगुलर अटेंड करें। वैष्णवी सिंह गुड मॉर्निंग बेटा।
हाँ भाई, एक तो आपको नोट्स जो मतलब मैं करवा रहा हूँ क्लास में यहाँ पर वर्क, यही आप अपनी कॉपी में लिखेंगे। जो आपको यहाँ करवाया जा रहा है वही आप अपनी कॉपी में लिखेंगे। दूसरा बेटा, आपको रेगुलर क्लास अटेंड करनी है सभी बच्चों को, ठीक। बाकी और कोई रिक्वायरमेंट नहीं होगी आपसे। विकास राजपूत गुड मॉर्निंग भाई। तो इन चीज़ों को आपको याद रखना है। चलिए बच्चा अब स्टार्ट करते हैं, बहुत ध्यान से देखेंगे। देखिएगा आज हम स्टार्ट करेंगे बेटा electromagnetic wave. Electromagnetic wave first book का ये लास्ट चैप्टर है आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव बेटा। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव फर्स्ट बुक का आपका लास्ट चैप्टर है बेटा। बहुत ध्यान से समझना बेटा। इसको स्टार्ट करने से पहले बेटा एक टॉपिक है डिस्प्लेसमेंट करंट। एक टॉपिक है डिस्प्लेसमेंट करंट, ठीक, डिस्प्लेसमेंट करंट बेटा। अब डिस्प्लेसमेंट करंट तो हमें नहीं पता, लेकिन हमें एक चीज पता है बेटा जिसको हम पहले पढ़ के आ चुके हैं, इलेक्ट्रिक करंट। इलेक्ट्रिक करंट और इलेक्ट्रिक करंट का मतलब होता है flow of charge, flow of charge, या आप बोल सकते हैं rate of flow of charge. I is equal to Q by T, I is equal to Q by T, ठीक। बहुत ध्यान से देखेंगे। आशीष सैनी गुड मॉर्निंग भाई, ठीक है। सूर्यांश गुड मॉर्निंग। बहुत ध्यान से देखना बेटा, हम लोग इलेक्ट्रिक करंट पढ़ के आए हैं और इलेक्ट्रिक करंट का मतलब है rate of flow of charge is called electric current बेटा, उसको इलेक्ट्रिक करंट कहा गया है। जबकि करंट का मतलब होता है फ्लो ऑफ एनीथिंग, किसी भी चीज का जो फ्लो है that is called current, ठीक। कोई भी चीज फ्लो कर रही है उसको करंट कहा गया है। फ्लो ऑफ एनीथिंग, करंट का मतलब है बेटा फ्लो ऑफ एनीथिंग, किसी भी चीज का जो फ्लो है that is called current, like air current, water current. तो करंट का मतलब है किसी चीज का फ्लो करना। इलेक्ट्रिक करंट का मतलब है rate of flow of charge, यहां पर चार्ज फ्लो कर रहा है बेटा, ठीक। अब यहां देखेंगे, बहुत ध्यान से समझना बेटा, यहां पर मैंने टर्म लिखी है displacement current. It is denoted by ID, it is denoted by ID. बहुत ध्यान से समझना बेटा, बहुत ध्यान से देखेंगे। डिस्प्लेसमेंट करंट क्या होता है, ध्यान से देखेंगे बेटा। निक्की गुड मॉर्निंग बेटा, ध्यान से देखेंगे। The current, the current associated, associated with changing In electric flux, in electric flux is called displacement current, is called displacement current. बहुत ध्यान से समझना बेटा, ध्यान से देखेंगे बच्चा। मैंने आपसे एक सिंपल सी बात लिखी है, the current associated, जो करंट एसोसिएट कर रहा है बेटा, किसके साथ एसोसिएट कर रहा है? With changing in electric flux, with changing in electric flux is called displacement current. वो करंट जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स में चेंज आने की वजह से जनरेट होता है या उसके साथ जो एसोसिएट कर रहा है, that current is called displacement current. उसको डिस्प्लेसमेंट करंट कहा गया है। सिंपल सी लैंग्वेज में अगर हम बोलें बेटा, तो जब कभी इलेक्ट्रिक फ्लक्स में चेंज आएगा, जब कभी इलेक्ट्रिक फ्लक्स में चेंज आएगा तो वहाँ पर एक करंट होगा, वहाँ पर एक करंट होगा, that current is called displacement current, that current is called displacement current. बच्चा मैंने एक सिंपल सी बात कही है कि जब भी कभी इलेक्ट्रिक फ्लक्स में चेंज आएगा, वहाँ पर जो करंट होगा that is called displacement current, उसको डिस्प्लेसमेंट करंट कहा गया है। क्यों कहा गया, इसका रीजन मैं आपको आगे समझाऊँगा बेटा, ठीक। तो एक सिंपल सी बात है कि कोई भी एक ऐसा करंट जो तब जनरेट हो रहा हो जब कभी इलेक्ट्रिक फ्लक्स में चेंज आ रहा हो, तो वहाँ जो करंट होगा बेटा that is called displacement current, ठीक, that is called displacement current. Mudit good morning बेटा। कभी भी अगर इलेक्ट्रिक फ्लक्स में चेंज आएगा और वहाँ जो करंट एसोसिएट होगा that current is called displacement current. बेटा याद रखना है आपको एक बात, अगर इलेक्ट्रिक फ्लक्स में चेंज है तो वहाँ जो करंट होगा कॉल्ड डिस्प्लेसमेंट करंट, ठीक। अच्छा एक बात बताओ बेटा मुझे, अगर इलेक्ट्रिक फ्लक्स में चेंज नहीं आ रहा, अगर इलेक्ट्रिक फ्लक्स में चेंज नहीं आ रहा तो क्या डिस्प्लेसमेंट करंट जनरेट हो सकता है बेटा? Akshit Nayan good morning, Tushar good morning. अगर कभी इलेक्ट्रिक फ्लक्स में चेंज नहीं आ रहा है तो क्या वहाँ पर डिस्प्लेसमेंट करंट जनरेट हो सकता है? जल्दी बताएँ बेटा मुझे, जल्दी बताओ। इलेक्ट्रिक फ्लक्स में कोई चेंज नहीं है, Hemant Singh good morning. Aryan Sherawat कह रहे हैं नहीं, बिल्कुल सही बात है बेटा। देखो सिंपल सी एक बात याद रखनी है, जब कभी इलेक्ट्रिक फ्लक्स में चेंज आएगा, इलेक्ट्रिक फ्लक्स में चेंज आने की वजह से जो करंट जनरेट होगा या प्रोड्यूस होगा, that is called displacement current बेटा, that is called displacement current. बच्चों अभी आगे समझाऊँगा आपको कि इसको डिस्प्लेसमेंट करंट क्यों कहा और कहां पर यह काम कर रहा होगा। देखना, बहुत ध्यान से देखना बेटा, बहुत ध्यान से देखेंगे। मैंने यहां पर लिखा using Gauss theorem, using Gauss theorem, मैंने गॉस थ्योरम का यूज करा। D phi E is equal to Q upon epsilon naught, D sorry phi E is equal to Q upon epsilon naught बेटा। फाई का मतलब है इलेक्ट्रिक फ्लक्स, क्यू का मतलब है चार्ज, और एप्सिलॉन not का मतलब है परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस। बच्चा बेटा मैंने यहां पर लिखा differentiate both sides with respect to T, T के रेस्पेक्ट में इसको डिफरेंशिएट कर दिया, ये हो जाएगा d phi E upon D T is equal to one upon epsilon naught, one upon epsilon naught d Q upon D T, d Q D T, इसके यहां मल्टीप्लाई कर देंगे epsilon naught d phi E upon D T is equal to d Q upon D T. अब बच्चा मुझे एक सिंपल सी बात समझाओ यार, मैंने आपसे कहा था कि I is equal to होता है बेटा Q upon T, I is equal to होता है Q upon T। तो यहां देखना ये बन गया d Q upon D T, this is called I D, this is called I D, I D means displacement current. और I D की वैल्यू अगर आप देखेंगे, I D की वैल्यू अगर आप देखेंगे, this is called displacement current बेटा, this is called displacement current I D. और I D की वैल्यू देखेंगे आप epsilon naught d phi upon d T, इसका मतलब इलेक्ट्रिक फ्लक्स में, इसका मतलब इलेक्ट्रिक फ्लक्स में चेंज आ रहा है, चेंज आ रहा है। तो यहां जो करंट एसोसिएट हो रहा है बेटा, that is called displacement current, that current is called displacement current, उसको डिस्प्लेसमेंट करंट कहा गया है। तो बच्चा जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लो, कोई डाउट है तो पूछिए बेटा, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। सुशांत जय हिंद भाई, Siddharth good morning, Ashna good morning बेटा, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए बच्चा।
लक्ष्य प्रताप सिंह गुड मॉर्निंग भाई। हाँ जी भाई साहब, मैदान तो फतेह करना ही है, मैदान फतेह करना ही है। देखेंगे, कर लिया बेटा नोट सबने? कर लिया बच्चों सबने? अरे कर लिया सबने, यस ओके, लिख चुके हैं बच्चे सारे, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, ओके सभी बच्चों ने लिख लिया बेटा। बहुत ध्यान से समझेंगे, बहुत ध्यान से समझना बेटा। अभी मैंने आप सभी को डिस्प्लेसमेंट करंट समझाया बेटा। अनमोल शर्मा गुड मॉर्निंग बेटा। अभी मैंने आप सभी को डिस्प्लेसमेंट करंट समझाया बेटा, और मैंने आपको समझाया I D is equal to epsilon naught D phi E upon में D T, D phi E upon में डी टी। कभी भी कोई एक ऐसा करंट जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स में चेंज आने की वजह से जनरेट हो रहा हो, that is called displacement current, that is called displacement current, उसको डिस्प्लेसमेंट करंट कहा गया है। अब सवाल ये उठता है कि भाई इसकी जरूरत क्यों पड़ रही है, इसकी जरूरत क्यों पड़ रही है? ठीक, बहुत ध्यान से समझेंगे। सवाल ये उठता है कि डिस्प्लेसमेंट करंट की जरूरत क्यों पड़ रही है, क्यों डिस्प्लेसमेंट करंट की हमें रिक्वायरमेंट है। अब यहां देखेंगे बच्चा, हम सभी लोग पढ़ के आए हैं A C L, Ampere circuital law. हम सभी लोग पढ़ के आए हैं बेटा A C L, Ampere circuital law बेटा। ठीक, एम्पियर सर्किटल लॉ में हमें एक बात समझाई गई, line integral of magnetic field B dot dl that is equal to mu naught I. Line integral of magnetic field that is equal to mu naught into I. ठीक, जो लाइन इंटीग्रल है मैग्नेटिक फील्ड का वो म्यू नॉट टाइम्स आ रहा है बेटा, किसके? करंट के, जो उसमें करंट है बेटा सर्किट में उसके म्यू नॉट टाइम्स आ रहा है बेटा। ठीक, हमने कहा line integral of magnetic field is mu naught times to the current in the circuit बेटा। अब एक सिंपल सी बात समझना बेटा, आपने एक साइंटिस्ट का नाम सुना होगा मैक्सवेल, आपने एक साइंटिस्ट का नाम सुना होगा मैक्सवेल।
ठीक, इतिहास गवाह है बेटा, हर वो साइंटिस्ट एक अलग पहचान बना पाया जिसने दुनिया को कुछ नई बात बताई, या किसी ने अगर कुछ पुरानी बात बता रखी थी तो उसमें चेंज कर दिया। ठीक, किस तरह से, इसको बहुत ध्यान से समझना बेटा, किस तरह से उसने दुनिया में अपना नाम अमर करा, इसको अच्छे से समझना। बच्चा, हम सभी लोग कैपेसिटर पढ़ के आए बेटा चैप्टर टू में, बहुत ध्यान से देखेंगे बेटा, हम सभी लोग कैपेसिटर पढ़ के आए हैं चैप्टर नंबर टू में बेटा, बहुत ध्यान से देखेंगे। मैंने क्या करा, एक कैपेसिटर को एक बैटरी के साथ जोड़ दिया बेटा, चार्जिंग के पर्पस के लिए। मैंने एक कैपेसिटर को एक बैटरी के साथ जोड़ दिया बेटा चार्जिंग के पर्पस के लिए। बहुत ध्यान से समझना बेटा, बहुत ध्यान से समझेंगे। देखिए, मैक्सवेल ने इस लॉ में एक सिंपल सी बात पूछी। क्या सिंपल सी बात पूछी, बहुत ध्यान से देखना बेटा। ठीक, एक बहुत सिंपल सी बात देखी, बहुत ध्यान से देखेंगे बेटा, कि जैसे ही आपने बैटरी से जोड़ा तो यहां से करंट फ्लो करेगा बेटा, जैसे ही आपने बैटरी से जोड़ा तो यहां से करंट फ्लो करेगा, बहुत ध्यान से देखना। तो इसके पास में मैक्सवेल ने एक कंपास रखा बेटा, इसके पास में मैक्सवेल ने एक कंपास रखा, बहुत ध्यान से देखेंगे बेटा। मैक्सवेल ने कहा कि इस कैपेसिटर को मैंने एक बैटरी से जोड़ा और इस वायर में करंट फ्लो करने लग गया, इस वायर में करंट फ्लो करने लग गया। इस वायर के पास मैंने एक कंपास को रखा, तो जैसे ही उसने कंपास को रखा उसे कंपास में डिफ्लेक्शन देखने को मिला, उसे कंपास में डिफ्लेक्शन देखने को मिला। ध्यान से समझेंगे बच्चा, मैक्सवेल ने कहा कि जैसे ही मैंने इस कैपेसिटर को इस बैटरी के साथ कनेक्ट करा, इस वायर में करंट फ्लो कर होने लग गया बेटा, तो जो पास में कंपास रखा था उसमें डिफ्लेक्शन देखने को मिला। ठीक, अच्छा एक बात बताओ बेटा, कंपास में डिफ्लेक्शन किस चीज की वजह से हुआ होगा? ये जो कंपास रखा है हमने, इसमें डिफ्लेक्शन किस चीज की वजह से हुआ होगा बेटा, जरा बताओ। कंपास में डिफ्लेक्शन किस चीज की वजह से हुआ होगा बेटा, बताइए जल्दी से। भाई यहां कंपास रखा था, इसमें डिफ्लेक्शन देखने को मिला, तो किस चीज की वजह से, किस चीज की वजह से, क्या चीज रही होगी ऐसी जिसकी वजह से डिफ्लेक्शन देखने को मिला बेटा, बताएं जल्दी से, जल्दी बताएं बेटा, यहां डिफ्लेक्शन क्यों हुआ होगा कंपास में? मैग्नेटिक फील्ड की वजह से। बहुत सही बेटा, बहुत सही विकास, बहुत सही बेटा, वेरी गुड। इसका मतलब यहां पर मैग्नेटिक फील्ड बना, इसका मतलब यहां पर मैग्नेटिक फील्ड बना। ठीक, तो मैक्सवेल ने कहा बिल्कुल ठीक बात है यार, जब तार है, तार में करंट फ्लो कर रहा है तो उसके आसपास मैग्नेटिक फील्ड भी बनना चाहिए। ठीक, इसका मतलब ये डिफ्लेक्शन बिल्कुल ठीक है, इसमें किसी तरह का कोई डाउट नहीं है। ठीक, अब उसने क्या करा बेटा, मैक्सवेल ने कैपेसिटर की प्लेट्स के बीच में यहां पर, कैपेसिटर की प्लेट्स के बीच में यहाँ पर उसने फिर से एक कंपास का यूज करा बेटा, बहुत ध्यान से समझना। कैपेसिटर की प्लेट्स के बीच में उसने फिर से एक कंपास का यूज करा और मैक्सवेल ये देख के थोड़ा हैरान रहा कि ये जो कंपास था फिर से इसमें डिफ्लेक्शन आ गया। ध्यान से समझना बेटा मैं क्या कह रहा हूं आपसे, देखेंगे मैक्सवेल ने क्या करा, इस तार में करंट फ्लो कर रहा था, इसके पास एक कंपास रखा तो उसने देखा कंपास में डिफ्लेक्शन आ गया। तो मैक्सवेल ने ये कहा कि इस कंपास में डिफ्लेक्शन इसलिए आया क्योंकि इसके पास में मैग्नेटिक फील्ड है, मैग्नेटिक फील्ड की वजह से डिफ्लेक्शन आ रहा है, पहली बात। दूसरा, उसने कहा कि कैपेसिटर की जो प्लेट्स हैं, देखेंगे ऐसे कैपेसिटर की ये प्लेट्स हैं, आप सभी को पता है इसके बीच में गैप होता है बेटा, कोई वायर कनेक्ट नहीं होता है कैपेसिटर की प्लेट। दो प्लेट जो होती है कैपेसिटर की, ये किसी वायर से कनेक्ट नहीं होती हैं, याद रखना। अगर मैंने दोनों प्लेट को वायर से कनेक्ट कर दिया तो कैपेसिटर की कैपेसिटी इंफिनिटी हो जाएगी, लेकिन वो चार्ज स्टोर नहीं कर पाएगा, लेकिन वो चार्ज स्टोर नहीं कर पाएगा। तो उसने कहा कि ये दो कैपेसिटर की प्लेट्स हैं, इनके बीच में अगर मैं एक कंपास नीडल को रखता हूं तो इस कंपास नीडल में ये डिफ्लेक्शन क्यों आ रहा है? अगर इसमें डिफ्लेक्शन आ रहा है यहां पर, तो डेफिनेटली यहां पर कोई एक मैग्नेटिक फील्ड होगा, डेफिनेटली यहां पर कोई एक मैग्नेटिक फील्ड होगा, या फिर हम ये बोल सकते हैं कि यहां पर भैया कुछ ना कुछ करंट है, कुछ ना कुछ करंट है, ठीक। तो मैक्सवेल ने अब ये वाली बात पूछ ली किससे, एम्पियर से। उसने कहा कि इसका लॉ इस बात को कैसे जस्टिफाई करेगा, इसका लॉ इस बात को कैसे जस्टिफाई करेगा जबकि यहां पर किसी तरह का कोई करंट नहीं है बेटा। ध्यान से देखना, उसने कहा कि ये जो लॉ है ये वाला, ये इस बात को कैसे जस्टिफाई करेगा जबकि यहां पर किसी तरह का कोई करंट नहीं है बेटा, ठीक। अब ये थोड़ी परेशान करने वाली चीजें नहीं है कि हमने कहा भाई यहाँ तार है, तार में करंट फ्लो करवाया, इसके पास कंपास नीडल रखा, डिफ्लेक्शन आ गया, बिल्कुल सही बात है, करंट है, मैग्नेटिक फील्ड होगा, मैग्नेटिक फील्ड है तो कंपास नीडल डिफ्लेक्शन दिखाएगा। चलो आगे बढ़े, यहाँ कंपास नीडल रखा, देखा इसमें डिफ्लेक्शन आ गया। अब डिफ्लेक्शन आ गया तो डेफिनेटली मैग्नेटिक फील्ड होगा, या फिर हम ये बोल सकते हैं यहाँ करंट होगा। फिर सवाल उठा ये कौन सा करंट है भाई, ये कौन सा करंट है?
ठीक, ये कौन सा करंट है, किस करंट की वजह से इस कंपास नीडल में डिफ्लेक्शन आया? तब कहा गया भैया ये जो करंट है this is the displacement current, ये जो करंट है ये डिस्प्लेसमेंट करंट है बेटा, ये जो करंट है डिस्प्लेसमेंट करंट है। अब आप कहोगे सर कैसे है, एक बात समझना बेटा, कैपेसिटर की पहली प्लेट पे चार्ज है पॉजिटिव, दूसरी प्लेट पे चार्ज होता है नेगेटिव। ध्यान से देखेंगे, पहली प्लेट पर चार्ज है पॉजिटिव, दूसरी प्लेट पर चार्ज है नेगेटिव। इसका मतलब यहां पर इलेक्ट्रिक फ्लक्स में चेंज आ रहा है, इसका मतलब यहां पर इलेक्ट्रिक फ्लक्स में चेंज आ रहा है, और इलेक्ट्रिक फ्लक्स में चेंज आने की वजह से जो करंट यहां पर एसोसिएट है, जो करंट यहां पर एसोसिएट है, that is called displacement current. Electric flux में चेंज आने की वजह से जो करंट यहां पर एसोसिएट है that is called displacement current. उस डिस्प्लेसमेंट करंट की वजह से ही इस कंपास नीडल में डिफ्लेक्शन आ रहा था। अगर वो करंट ना होता इस कंपास नीडल में कभी भी डिफ्लेक्शन नहीं आता बच्चा। ठीक, यहां तक क्लियर है? पहले ये बताएं बेटा, यहां तक क्लियर है? फिर इसको मैं और आगे समझाऊंगा बेटा। तो यहां तक क्लियर है? यहां तक क्लियर है बेटा? ओके, आर्यन जी कह रहे हैं यस सर। सभी बच्चे बताएं एक बार, यहां तक क्लियर है बेटा? ओके ठीक है, चलिए बेटा अब आगे समझते हैं, अब आगे देखते हैं बेटा, देखेंगे। मैक्सवेल ने कहा, मैक्सवेल ने कहा कि भैया जी जो आपका लॉ है ना, ये वाला जो लॉ है, इसमें इत्तू सा चेंज होगा। ये इत्तू सा चेंज क्या होगा, इसको हम ऐसे लिखेंगे B dot D L that is equal to mu naught I C plus का I D, I C plus का I D. अब आप कहेंगे जी ये क्या क्या बलाएं लिख दी उसने, आई सी प्लस का I D, I C, I C is called conduction current, I C is called conduction current and I D is called displacement current, I D is called displacement current. ठीक, यहां पर सर्किट में दो तरह का करंट एसोसिएट होगा बेटा, पहला आपका कंडक्शन करंट, पहला आपका कंडक्शन करंट, दूसरा आपका डिस्प्लेसमेंट करंट। यहां जो करंट चल रहा है बेटा, this is the conduction current, यहां, यहां, यहां जो करंट एसोसिएट है this is called displacement current. यहां जो करंट एसोसिएट है बेटा this is called displacement current, उसको डिस्प्लेसमेंट करंट कहा गया है। हालांकि दोनों बराबर होते हैं और एक टाइम पे एक ही होगा। जैसे मैं अगर कंडक्शन करंट की बात कर रहा हूं तो डिस्प्लेसमेंट जीरो होगा, और अगर मैं डिस्प्लेसमेंट की बात कर रहा हूं तो कंडक्शन जीरो होगा। कैसे, आइए समझते हैं इन बातों को आप जरा ध्यान से।
देखेंगे। मैक्सवेल ने कहा कि एम्पियर के सर्किटल, एम्पियर सर्किटल लॉ में इनकंसिस्टेंसी है बेटा, inconsistency in Ampere circuital law. Maxwell ने एक बात कही कि जो ये एम्पियर सर्किटल लॉ है, ये एम्पियर सर्किटल लॉ है, तुषार भार्गव गुड मॉर्निंग बेटा। मैक्सवेल ने एक बात कही बेटा कि जो ये एम्पियर सर्किटल लॉ है इसमें इनकंसिस्टेंसी है। किस तरह की इनकंसिस्टेंसी, आइए समझते हैं बेटा, बहुत ध्यान से समझना बच्चा। मैंने आपसे कहा, देखेंगे ध्यान से, मैंने आपसे कहा बेटा कि ये एक कैपेसिटर की प्लेट्स बना रहा हूं मैं, ध्यान से समझेंगे बेटा, ध्यान से समझना बच्चों, बहुत सिंपल है यार, बहुत ज्यादा सिंपल है। देखेंगे, बैटरी से करंट फ्लो करवाया बेटा, बैटरी से करंट फ्लो गया, यहां करंट आ गया बेटा, ठीक। इस वाली प्लेट पर चार्ज है पॉजिटिव, इस वाली प्लेट पर चार्ज है पॉजिटिव, दूसरी प्लेट पर चार्ज है नेगेटिव बेटा। कैपेसिटर की दो प्लेट होती है, एक पर जितना पॉजिटिव होगा दूसरी वाली पर उतना नेगेटिव होगा। अब मैक्सवेल ने क्या करा कि पहली प्लेट से पहले एक, पहली प्लेट से पहले एक लूप कंसीडर करा बेटा, उसने पहली प्लेट से पहले एक लूप कंसीडर करा, ठीक, ध्यान से समझना बेटा। मैक्सवेल ने क्या करा, पहली प्लेट से पहले एक लूप कंसीडर करा बेटा। अब अगर वो इस लूप के लिए इसको अप्लाई करा उसने, उसने कहा S one B dot D L that is equal to mu naught I. हमें पता है कि यहां वायर में करंट फ्लो कर रहा है इस पर्टिकुलर लूप के लिए बेटा, एस वन के लिए, जो कि प्लेट से पहले है बेटा। ये जो लूप मैंने बनाया है बच्चा, ये पहली प्लेट से पहले बना रखा है, पहली प्लेट ये इससे पहले बना रखा है मैंने लूप एस वन बेटा, ठीक। तो यहां पर उसने कहा कि अगर हम इस लॉ को अप्लाई करते हैं B dot D L that is equal to mu naught I, ये वाला लॉ यहां पर फॉलो हो रहा है बेटा पहले वाले लूप के लिए, इक्वेशन फर्स्ट। फिर उसने क्या करा बेटा, इन प्लेट्स के बीच में एक और लूप लिया, इन प्लेट्स के बीच में एक और लूप लिया एस टू। तो यहां पर उसने देखा कि B dot D L S two के लिए ये आ गया बेटा म्यू नॉट इंटू जीरो, क्योंकि यहां करंट था ही नहीं, तो यहां पर इसकी वैल्यू आ रही थी बेटा B dot D L S two के लिए ये आ गया बेटा जीरो। अब मैक्सवेल का दिमाग घूम गया। मैक्सवेल ने कहा भाई एक बात बता, एक बात बता, वहां तो तेरा लॉ लग रहा है ये, यहाँ तो लग रहा है लॉ, अगर मैं इससे पहले कैपेसिटर की प्लेट से पहले लूप बनाता हूँ तो यहाँ तो लग रहा है, यहाँ बाद में ये जीरो क्यों आ रहा है, जबकि आप एक के लिए ही मान रहे हैं, तो ये दोनों इक्वेशन आपस में बराबर होनी चाहिए थी। ठीक, ये दोनों इक्वेशन आपस में बराबर होनी चाहिए थी। तब मैक्सवेल ने दुनिया को एक बात बताई कि यहाँ पर जो करंट होगा, यहाँ पर जो करंट होगा, that will be displacement current, that will be displacement current. इसका मतलब इस पर्टिकुलर फॉर्मूले में आई की जगह लिखा जाएगा आईसी प्लस का आईडी, आईसी प्लस का आईडी। यहां पर लिखा जाएगा I is equal to IC plus का ID which is equal to conduction current plus displacement current. आइए इसको समझते हैं, डिस्प्लेसमेंट करंट कैसे निकाला बेटा। देखेंगे आप सभी लोग गॉस थ्योरम पढ़ के आए बेटा। एक बात बताएंगे बेटा, पहली प्लेट पर चार्ज पॉजिटिव, दूसरी प्लेट पर चार्ज नेगेटिव। तो मैंने आपसे कहा electric field, electric field between the plates, electric field between the plates, तो आपने कहा E is equal to sigma upon epsilon naught. ध्यान दीजिएगा बेटा, हम लोग गॉस थ्योरम पढ़ के आए हैं, पहली प्लेट पर चार्ज है पॉजिटिव, दूसरी प्लेट पर चार्ज है नेगेटिव, तो इन प्लेट्स के बीच में जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा E is equal to sigma upon epsilon naught. Surface charge density sigma is equal to charge per unit area. Surface charge density sigma is equal to charge per unit area. बहुत ध्यान से देखेंगे, ठीक। अब मैंने आपसे कहा बच्चा इलेक्ट्रिक फ्लक्स कितना होता है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स कितना होता है, तो आपने कहा phi E, phi E is equal to E into A, phi E is equal to E into A, electric field into area. अब इलेक्ट्रिक फील्ड देखेंगे, प्लेट्स के बीच में जो इलेक्ट्रिक फील्ड आया यह है Q upon A epsilon naught into A, A से ए कटा बेटा, तो electric flux phi E, phi E is equal to आ गया बेटा क्यू अपॉन एप्सिलॉन not. अब यहां देखना बच्चा, अगर मैं इसका डिफरेंशिएट करता हूं टाइम के रेस्पेक्ट में, तो d phi E upon d t is equal to one upon epsilon naught d Q upon d t बच्चा, ठीक। यहां देखेंगे, यहां देखेंगे d t d Q upon d t, ये कन्वर्ट हो जाएगा हमारा डिस्प्लेसमेंट करंट में, ये कन्वर्ट हो जाएगा हमारा डिस्प्लेसमेंट करंट में I D में, इसकी यहां मल्टीप्लाई कर देंगे तो I D is equal to epsilon naught d phi E upon d t. तो इसका मतलब प्लेट्स के बीच में जो करंट एसोसिएट कर रहा है, प्लेट्स के बीच में जो करंट एसोसिएट कर रहा है That is called displacement current, उसको डिस्प्लेसमेंट करंट कहा गया है, ये हमें याद रखना है बच्चा, ठीक। चलिए इसका स्क्रीनशॉट लीजिए बेटा एक बार, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए बेटा एक बार जल्दी से। डन, ओके, ठीक है, ठीक है जी, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, हम्म, ओके, ओके, लिख लिया सभी बच्चों ने, ठीक है। अच्छा बच्चों ये बताओ, यहाँ तक क्लियर हुई चीज़ें, यहाँ तक क्लियर हुई चीज़ें, ओके, यहाँ तक क्लियर हुई भाई आप सभी को चीज़ें, ये बताएँ बेटा, यहाँ तक क्लियर हुई बेटा चीज़ें, फिर मैं आगे बढ़ूँगा। यहाँ तक क्लियर हुई, जल्दी बता दे बेटा एक बार, सभी बच्चे एक बार जरा बता दे, यहाँ तक क्लियर हो गई आपको सभी चीज़ें, ओके, ठीक है, ठीक है, चलिए सभी बच्चों को यहाँ तक क्लियर हो गई बेटा। तो एक चीज़ याद रखेंगे बच्चा, एक चीज़ याद रखेंगे कि एम्पियर सर्किटल लॉ की जो मॉडिफाइड फॉर्म है, एम्पियर सर्किटल लॉ की जो मॉडिफाइड फॉर्म है, एसीएल जो हम चैप्टर नंबर 4 में पढ़ के आए थे, B dot D L which is equal to mu naught I, mu naught I, उसकी जो मॉडिफाइड फॉर्म है वो है बच्चा B dot D L is equal to mu naught I C plus का I D, या बोल सकते हैं म्यू नॉट आई सी, और I D की वैल्यू हमने लिखी थी epsilon naught D phi E upon D T, D phi E upon D T. बच्चे एक बात याद रखना, सर्किट में एक टाइम में एक ही करंट होगा, एक टाइम में एक ही करंट होगा, क्योंकि कंडक्शन करंट डिस्प्लेसमेंट करंट के बराबर होता है बेटा, ठीक। कंडक्शन करंट तब होगा जब आप बाहर वायर में देख रहे होंगे। डिस्प्लेसमेंट करंट कहां होगा? कैपेसिटर की प्लेट्स के बीच में, जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स में चेंज आने की वजह से जनरेट हुआ होगा, that current is called displacement current बेटा, ठीक। अगर कभी आपसे कहा जाता है कि किसी सर्किट में कंडक्शन करंट, किसी सर्किट में कंडक्शन करंट है हमारा 3 एम्पियर, किसी सर्किट में कंडक्शन करंट है बेटा 3 एम्पियर, और आपसे पूछा जाता है what is the value of displacement current, what is the value of displacement current, तो आप कहेंगे भैया डिस्प्लेसमेंट करंट भी 3 एम्पियर ही होगा, डिस्प्लेसमेंट करंट भी 3 एम्पियर ही होगा, ना तो उससे कम ना ही उससे ज्यादा बेटा, ठीक। I hope यहां तक हर बच्चे को क्लियर हो गया होगा। प्लीज इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
ठीक, चलिए बेटा अब आगे देखते हैं बेटा, अब आगे देखते हैं, बहुत ध्यान से समझना, बहुत ध्यान से समझना बेटा। तीन बातें समझा रहा हूं जो आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है बेटा, बहुत ज्यादा जरूरी है, देखना बेटा। If v is equal to zero, if v is equal to zero, v का मतलब है वेलोसिटी। अगर वेलोसिटी जीरो है, किसी चार्ज पार्टिकल की वेलोसिटी जीरो है, ध्यान दीजिएगा, if v is equal to zero, किसी चार्ज पार्टिकल की वेलोसिटी जीरो है, only electric field, only electric field, वो सिर्फ इलेक्ट्रिक फील्ड बनाएगा बेटा, सिर्फ इलेक्ट्रिक फील्ड बनाएगा। अगर किसी चार्ज पार्टिकल की वेलोसिटी जीरो आ रही है, वो सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रिक फील्ड बनाएगा, पहली बात। दूसरी बात बेटा ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, if velocity v is equal to constant, v is equal to constant, मैंने आपसे कहा बेटा कि कोई एक चार्ज पार्टिकल है, उसकी वेलोसिटी बन रखी है 20 मीटर पर सेकेंड, वो 20 मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी से चल रहा है बेटा, कांस्टेंट वेलोसिटी है। तब हम बोलेंगे यहां पर दो चीजें होंगी बेटा, electric field, electric field plus magnetic field, plus magnetic field, इसको याद रखना है बेटा। तीसरी कंडीशन ये आती है बेटा, if velocity v is not equal to constant, is not equal to constant, time varying है, समझ रहे हो, is not equal to constant, time varying है। टाइम वेरिंग का क्या मतलब होता है भाई? हो सकता है कभी बढ़ रही हो बहुत ज्यादा, कभी कम हो रही हो। टाइम वेरिंग का मतलब है कभी इंक्रीज हो रही हो, कभी डिक्रीज हो रही हो, ठीक। तो यहां पर फिर से दो चीजें बनेंगी बेटा, electric field plus magnetic field. तो यहां पर भी दो चीजें बनेंगी, electric field plus magnetic field. बेटा मैंने आपको तीन कंडीशन समझाई। पहला, किसी चार्ज पार्टिकल की अगर वेलोसिटी जीरो है तो सिर्फ इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगा, मतलब चार्ज पार्टिकल अगर रेस्ट पर है तो सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रिक फील्ड बनाएगा। अगर किसी चार्ज पार्टिकल की वेलोसिटी टाइम, किसी चार्ज पार्टिकल की वेलोसिटी कांस्टेंट है, दो चीजें बनाएगा, electric field plus magnetic field. अगर किसी चार्ज पार्टिकल की वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं है, मतलब टाइम वेरिंग चल रही है, कभी बढ़ रही है कभी घट रही है, तो दो चीजें बनाएगा फिर से, इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड। अब सवाल ये उठता है सर इन दोनों में डिफरेंस क्या है फिर? भाई इसमें और इसमें डिफरेंस क्या है बेटा? एक डिफरेंस आता है, यहां पर हम बोलेंगे no radiation, no radiation. Here we will say it Emit radiation, it emit radiation. ध्यान से समझेंगे बेटा, कोई चार्ज पार्टिकल अगर कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रहा हो, मैंने आपसे कहा ये चार्ज पार्टिकल है, कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रहा है, तो इसने क्या बनाया? आप सिंपल सी बात कहेंगे दो चीजें बना चुका है ये, इलेक्ट्रिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड, ठीक। लेकिन ये अपने अंदर से किसी तरह का रेडिएशन एमिट नहीं करेगा बेटा। अगर किसी चार्ज पार्टिकल की वेलोसिटी में लगातार चेंज आ रहा है, मतलब वो कांस्टेंट नहीं है, कभी तो बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, कभी घट जाती है, मतलब कभी तो एक्सेलरेट हो रही है, कभी रिटार्डेशन हो रहा है, तब भी ये दो चीजें बनाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड, और अपने अंदर से एक रेडिएशन निकालेगा, अपने अंदर से एक रेडिएशन निकालेगा, ठीक, जिसको हम बोलते हैं बेटा, जिसको हम बोलते हैं कि इस रेडिएशन की वजह से जनरेट होती है Electromagnetic Wave. इस रेडिएशन की वजह से जनरेट होती है Electromagnetic Wave. तो कभी भी कोई चार्ज पार्टिकल अगर एक्सेलरेट होता है या रिटार्डेशन आता है उसमें, तो वहां पर जो रेडिएशन होगा उसकी वजह से जनरेट होगा Electromagnetic Wave बेटा, जो आपका चैप्टर चल रहा है, जो आपका चैप्टर चल रहा है। ये वाली बात क्लियर है? ये वाली बात क्लियर है हर बच्चे को? ये बताएं जल्दी से। ओके, तो सभी बच्चों को ये वाली बात क्लियर हो चुकी है, एकदम क्रिस्टल क्लियर, बहुत बढ़िया से अच्छे से समझ में आ गया। ठीक, अगर अच्छे से समझ में आ गया तो भैया एक बार थम्स अप भेज दीजिए। अगर अच्छे से समझ में आ गया ये चीज़ें, एक बार थम्स अप भेज दीजिए कि हाँ जी ये चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं, मुझे अच्छे से पता चल चुका है। ओके, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। भाई साहब कल भी क्लास होगी, पूरे एक घंटे की क्लास, कल इसकी कहानी समझाऊंगा, पूरा Electromagnetic Wave आपको डिटेल से समझाऊंगा, स्टार्टिंग से, कहां से चला, कहां तक होगा, क्या होगा, कल इसकी कहानी समझाऊंगा। आज सिर्फ एक चीज पढ़ाई आपको पूरी क्लास में, डिस्प्लेसमेंट करंट क्या है। कल के लिए बस इन तीन बातों को याद रखना, स्पेशली इस थर्ड वाली को, ठीक। तो चलिए बच्चा पार्टी, टाटा बाय बाय, अपना ध्यान रखिए, टेक केयर। अब आपसे कल मुलाकात होगी, और भाई अपना होमवर्क मुझे भेज देना पीडीएफ फॉर्म में, ठीक। अपना होमवर्क आप सभी मुझे पीडीएफ फॉर्म में भेज दें, बहुत जल्दी मैं इसके लिए ग्रुप भी बना रहा हूँ, ठीक है, आप सभी के लिए। तो गॉड ब्लेस you, भगवान आप सबका भला करे, ठीक। बाय, टेक केयर बेटा।